नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो maths for HP patwari and police हमने सीरीज शुरू की है, वीडियो नंबर छः लेके आए हैं आपके लिए। यहाँ पे हम सॉल्व करेंगे एचसीएफ एंड एलसीएम के क्वेश्चंस। तो हमारे साथ बने रहें और हमारे वीडियो को शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलते हैं हमारी आज की वीडियो की ओर और, सबसे पहला क्वेश्चन क्या है आइए देख लेते हैं। Yes, how many numbers between 400 and 500 are exactly divisible by 12, 15 and 20? तो इस तरह से, इस तरह के क्वेश्चंस में हम क्या करते हैं, हम सबसे पहले एलसीएम लेते हैं इन संख्याओं का जो हमें बोला गया है कि जिससे विभाजित हो जाते हैं नंबर्स, उनको हम उनका एलसीएम लेते हैं। तो 12 और 15 और 20 का हम एलसीएम लेंगे। तो एलसीएम जैसे कि हमें पता है ट्रेडिशनल मेथड हमारा एलसीएम लेने का, सबसे पहले दो से इसको हम डिवाइड करेंगे, दो से जाएगा, उसके बाद फिर से किससे जाएगा, दो से जाएगा, तो ये आ जाएगा हमारे पास कुछ इस तरह से। फिर तीन से जाएगा, तो तीन से जाने के बाद ये, और फिर जाएगा पाँच से, तो हमारे पास एलसीएम कितना बन गया, पाँच तिया पंद्रह दूनी तीस दूनी साठ, साठ हमारे पास आ गया एलसीएम। इतनी बात क्लियर हो गई। अब बोला है यहाँ पे कि 400 और 500 के बीच में कितने नंबर होंगे, तो जो हमारे पास 60 से डिवाइड हो जाएगा वो 12 से भी होगा, 15 से भी होगा और 20 से भी होगा। तो हमने 400 के 400 को 60 से भाग देना है, तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास, छः छः के छत्तीस, छः आ रहा है, ठीक है। और 500 है तो 500 को भी 60 से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा छः अठे अड़तालीस, तो ये आ गया 8। अब करना क्या है, अब इसको इससे माइनस कर देना है। आठ माइनस छः कितना आ गया, दो, यानी कि दो संख्याएं हैं 400 और 500 के बीच में जो कि 60 से डिवाइड होंगी। 60 से डिवाइड होने का मतलब वो 12 से भी डिवाइड होगी, 15 से भी डिवाइड होगी और 20 से भी डिवाइड होगी। तो यहाँ पर हमारे पास आंसर जो है वो आएगा 2, यानी कि option number B is correct answer for this question. I hope कि आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, yes, the number between 200 and 300 which when divided by 6, 8 और 9 leaves remainder 8 in each case. बोला गया है कि हमें नंबर्स बताने हैं कौन-कौन से आएंगे 200 और 300 के बीच में, जिनको हम जब भाग देते हैं 6 से, 8 से और 9 से, तब हमारे पास शेषफल 8 बचता है, रिमाइंडर 8 बचता है। तो वो नंबर कौन-कौन से हो सकते हैं, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हम फिर से एलसीएम लेंगे इन संख्याओं का, 6, 8 और 9। इसका जब हम एलसीएम लेंगे तो सबसे पहले 2 से जाएगा, हाँ जी बिल्कुल ठीक है, 2 से गया, फिर से 2 से जाएगा, फिर से 2 से जा रहा है, फिर से 2 से जाएगा, हाँ जी 2 से जाएगा, फिर उसके बाद 3 से जाएगा, 3 से, ओके, उसके बाद फिर से तीन से, यस तीन से, तो एलसीएम कितना आ गया हमारे पास, तीन तिया नौ, नौ दूनी अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, दूनी बहत्तर, सेवेंटी टू हमारे पास एलसीएम आ गया। ठीक है, अब यहाँ पे बोला है कि रिमाइंडर आठ बचता है, तो रिमाइंडर आठ बचेगा तो हम इस संख्या से क्या करेंगे, प्लस एट कर देंगे, तो बहत्तर प्लस एट। ठीक है, अब बहत्तर का ही मल्टीपल होगा जो कि 200 और 300 के बीच में आएगा। तो अगर हम यहाँ पे x ले रहे हैं तो x के स्थान पर अगर हम रखते हैं बहत्तर गुना तीन जमा आठ, तो ये बन जाता है हमारे पास तीन दूनी छः, सात तीन इक्कीस, दो सौ सोलह, दो सौ सोलह में जब हम आठ जमा करेंगे तो ये बन जाएगा हमारे पास दो सौ चौबीस। ये संख्या दो सौ चौबीस हो गई। अब बहत्तर गुना चार करेंगे प्लस आठ करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा, कितना आ जाएगा, चार दूनी आठ हो गया और सात चौके अट्ठाईस जमा आठ, तो ये कितना आ जाएगा दो सौ छियानवे। तो दो संख्या आ गई हमारे पास दो सौ चौबीस और दो सौ छियानवे, और ये दो सौ और तीन सौ के बीच में है, तो यही हमें ढूंढना है। ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल सही रहेगा इस क्वेश्चन के लिए। ठीक है, तो इस तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है हमारे पास, the HCF and LCF of two numbers are 21 and 4641। ठीक है जी, if one of numbers lies between 200 and 300, 200 and 300, the two numbers are. बोला कि एचसीएफ जो है हमारे पास किन्हीं दो नंबर्स का वो 21 है, एलसीएम हमारे पास दिया गया है 4641, छियालीस सौ इकतालीस, और बोल रहा है कि एक नंबर जो है वो 200 और 300 के बीच में आता है, तो आपको दूसरा नंबर, ये दोनों नंबर बताने हैं। ठीक है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, आपको पता होगा कि क्या होता है, हमारे पास एक फॉर्मूला होता है product of two number, product of two numbers is equal to H C F multiply LCM. तो इस फॉर्मूले का अगर हम यूज करते हैं तो हमारे पास आंसर जो है वो आ जाएगा। ठीक है, तो देखो प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर मान लेते हैं हम एचसीएफ है तो ये इस नंबर में भी आएगा और दूसरे नंबर में भी, दोनों में आएगा। तो मान लेते हैं कि एक नंबर हमारे पास इक्कीस एक्स है और दूसरा हमने मान लिया इक्कीस वाई है। ठीक है, और इन दोनों का जो मल्टीपल होगा, प्रोडक्ट होगा, वो क्या होगा, एचसीएफ गुना एलसीएम। तो एचसीएफ इन्होंने 21 दे रखा है, एलसीएम छियालीस सौ इकतालीस दे रखा है। इस तरह से अगर हम इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है, तो हमारे पास कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास, इसको सॉल्व करके इक्कीस इक्कीस गुना इक्कीस और यहाँ पे x y is equal to इक्कीस गुना छियालीस सौ इकतालीस, ठीक है। और जब हम एक्स वाई की वैल्यू यहाँ पे निकालेंगे तो इस तरह से ये सॉल्व करके हमारे पास कितनी वैल्यू आ जाएगी, इक्कीस से इक्कीस कट गया और इसको काट के आ जाएगा हमारे पास टू टू वन यानी कि दो सौ इक्कीस, ठीक है, दो सौ इक्कीस आ गया। अब हमें बताना है कि x क्या हो सकता है और y क्या हो सकता है, जबकि x और y क्या है, दो सौ इक्कीस है, ठीक है। तो देख लेते हैं अब, अब इसके अगर हम कोशिश करें दो सौ इक्कीस को तोड़ने की तो ये कैसे टूट सकते हैं, तेरह गुना सतारह, तेरह गुना सतारह में टूट जाएगा, ये बन गया इक्कीस, ठीक है बात। अब x की वैल्यू हमारे पास आ गई तेरह और y की आ गई सत्रह, ठीक है। तो यहाँ पे लिखता हूं मैं x की वैल्यू हमारे पास आ गई तेरह और y की आ गई सत्रह। अब हमने नंबर माने हैं, ठीक है, सपोज किए हैं, तो इक्कीस गुना x कितना हो जाएगा, इक्कीस गुना तेरह, और दूसरी तरफ इक्कीस गुना सतारह हो जाएगा। तो इक्कीस गुना तेरह कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो सौ तिहत्तर, और अगर हम बात करते हैं इक्कीस गुना सतारह की तो ये हो जाएगा तीन सौ सत्तावन, ठीक है। अब देखो इन्होंने बोला है कि वन नंबर लाइज बिटवीन 200 एंड 300, एक नंबर जो है वो 200 और 300 के बीच में आ रहा है, हाँ जी दो सौ तिहत्तर दो सौ और 300 के बीच में आ रहा है, और दूसरा नंबर क्या है हमारे पास तीन सौ सत्तावन है। तो आइए देखते हैं ऑप्शन नंबर वन जो है वो बिल्कुल सही है इसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, find the greatest number which can divide 284, 698 and 1618 leaving the same remainder 8 in each case. हमें बताना है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम संख्या, बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जो कि डिवाइड हो रही है दो सौ चौरासी से, छः सौ अठानवे से और सोलह सौ अठारह से, और हर एक केस में हमारे पास रिमाइंडर बच रहा है, कितना बच रहा है, आठ बच रहा है। तो यहाँ पे ग्रेटेस्ट नंबर की बात हो रही है तो एचसीएफ मेथड से हम इसको सॉल्व करेंगे। एचसीएफ यानी कि हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ठीक है। तो हमारे पास वो नंबर क्या हो सकता है, ग्रेटेस्ट नंबर क्या हो सकता है, मान लेते हैं कि वो x है, ठीक है। अब इसको फाइंड करने के लिए एचसीएफ ऑफ कितना, दो सौ चौरासी का एचसीएफ माइनस एट, क्योंकि एट जो है वो रिमाइंडर बच रहा है, ओके। और उसी तरह दूसरी तरफ क्या करेंगे, एचसीएफ ऑफ छः सौ अट्ठानवे माइनस आठ और एच सी एफ ऑफ सोलह सौ अठारह माइनस आठ। अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आंसर जो है वो बन जाएगा। ठीक है, अब दो सौ चौरासी और छः सौ अट्ठानवे और सोलह सौ अठारह का एच सी एफ जो है वो कितना होता है, वो हो जाता है हमारे पास फोर्टी सिक्स। सॉरी, यहाँ, यहाँ पर हम क्या करेंगे, एच सी एफ ऑफ इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास टू सेवेंटी सिक्स और दूसरी टर्म आ जाएगी हमारे पास छः सौ नब्बे और तीसरी टर्म आ जाएगी हमारे पास सोलह सौ दस और इन तीनों का एच सी एफ हमारे पास आ जाता है फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स। ठीक है, और यही हमारे पास आंसर बन जाता है। तो ग्रेटेस्ट नंबर जो कि डिवाइड करता है किसको, दो सौ चौरासी को डिवाइड करेगा, छः सौ अट्ठानवे को और सोलह सौ अठारह को डिवाइड करेगा और रिमाइंडर कितना बचेगा, आठ बचेगा। यानी कि दो सौ चौरासी को जब हम छियालीस से भाग देंगे तो हमारे पास रिमाइंडर कितना बचेगा, आठ बचेगा। अगर हम दो छः सौ अट्ठानवे को भाग करेंगे छियालीस से तो रिमाइंडर आठ बचेगा और सोलह सौ अठारह को छियालीस से भाग करेंगे तो भी रिमाइंडर आठ बचेगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल सही रहेगा इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Find the largest number which divides 62, 132, 237 to leave the same remainder in each case. अब यहाँ पे रिमाइंडर की बात नहीं की है, रिमाइंडर हमें नहीं दिया गया है, तो इसको कैसे करेंगे। अब फिर से लार्जेस्ट नंबर की बात करी गई है तो H C F methods use करेंगे। तो देखो इसके लिए हम बोलेंगे कि वो नंबर क्या होगा, एक्स होगा, और इसको सॉल्व कैसे करेंगे, एच सी एफ ऑफ किसका एच सी एफ, दो सौ सैंतीस माइनस बासठ करेंगे, ठीक है, और दूसरी तरफ क्या करेंगे, एक सौ बत्तीस माइनस बासठ, बिल्कुल ठीक है, ये भी बात हो गई, और तीसरी तरफ दो सौ सैंतीस माइनस एक सौ बत्तीस, ठीक है, इस तरह से। तो क्या यहाँ पे सेम रिमाइंडर आ रहा है, देखो भला दो सौ सैंतीस को जब हम माइनस करेंगे सिक्सटी टू से तो ये हमारे पास कितनी क्या संख्या बन रही है, पाँच, ठीक है, और ये हमारे पास आ जाएगा सात, पचहत्तर बन रहा है। एक सौ बत्तीस को सिक्सटी टू से तो ये कितना बन रहा है, ये सत्तर बन रहा है। दो सौ सैंतीस को एक सौ बत्तीस से अगर हम माइनस कर रहे हैं तो कितना बन रहा है, ये पाँच जीरो एक सौ पाँच बन रहा है। तो एच सी एफ ऑफ कितना कितना, एक हो गया पचहत्तर, एक हो गया सत्तर और एक हो गया एक सौ पाँच। इसका हमें एच सी एफ निकालना है और इसका एच सी एफ हमारे पास आएगा थर्टी फाइव।
ठीक है, थर्टी फाइव, यहाँ तक बात सही है। एक सौ बत्तीस, दो सौ सैंतीस माइनस बासठ हो गया, बिल्कुल ठीक है। दो सौ सैंतीस माइनस एक सौ बत्तीस हो गया, ये भी ठीक है। एक सौ बत्तीस माइनस बासठ हो गया, ये भी ठीक है। ओके ओके, यहाँ पे थोड़ा सा एक सौ पचहत्तर आएगा, ठीक है, एक सौ पचहत्तर हो गया, ठीक। ये आ गया इसका एच सी एफ पैंतीस। तो हमारे पास रिक्वायर्ड नंबर जो है वो मिल गया। अब देखो अगर हम बासठ को पैंतीस से डिवाइड करेंगे तो कितना रिमाइंडर बच रहा है हमारे पास, ये देख लेते हैं। ये हमारे पास सत्ताईस रिमाइंडर दे रहा है। अगर हम एक सौ पचहत्तर को डिवाइड करते हैं, एक सौ पचहत्तर नहीं, यहाँ पे आएगा एक सौ बत्तीस। एक सौ बत्तीस को पैंतीस से डिवाइड करते हैं तो कितना रिमाइंडर बच रहा है, पैंतीस, पैंतीस दूनी सत्तर, पैंतीस तीन एक सौ पाँच, तो बत्तीस को एक सौ पाँच से माइनस करो, बारह आ गया यहाँ पे सात, यहाँ पे दो, ठीक है दो और सत्ताईस बच रहा है। और अगले केस में भी अगर हम दो सौ सैंतीस को डिवाइड करेंगे कितने से, थर्टी फाइव से, तब भी हमारे पास कितना रिमाइंडर बचेगा, सत्ताईस बचेगा। तो हमारे पास सही आंसर क्या हो जाएगा, thirty five. Thirty five is correct answer, यानी कि ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर रहेगा इस क्वेश्चन के लिए। ठीक है, अब मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Yes, find the largest number of four digit exactly divisible by बारह, पंद्रह, अठारह और सत्ताईस। हमें लार्जेस्ट नंबर फोर डिजिट का लार्जेस्ट नंबर फाइंड आउट करना है जो कि बारह से भी डिवाइड हो जाए, पंद्रह से भी, अठारह से भी, सत्ताईस से भी। तो इसके लिए क्या करेंगे, सिंपल सी बात है, इसका एलसीएम लेंगे। बारह, पंद्रह, अठारह और सत्ताईस का एलसीएम कितना आ जाएगा, ये एलसीएम इसको पाँच सौ चौबीस एलसीएम आ जाएगा। ठीक है, कितना आ गया, पाँच सौ चौबीस। अब लार्जेस्ट नंबर हमें ढूंढना है तो नाइन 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 लार्जेस्ट नंबर होता है, इसको पाँच सौ चालीस से भाग दे देंगे। जब हम इसको पाँच सौ चालीस से भाग देंगे तो रिमाइंडर हमारे पास बचेगा टू सेवेंटी नाइन। रिमाइंडर कितना बचेगा, टू सेवेंटी नाइन। यानी कि अगर हम नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे से दो सौ उनासी जो है क्या करेंगे, माइनस करेंगे, तो हमें वो वाली संख्या मिल जाएगी जो कि बारह से भी डिवाइड होगी, पंद्रह से भी, अठारह से भी और सत्ताईस से भी। तो जब हम इनको माइनस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा नाइन सेवन टू ज़ीरो। तो यही हमारा सही आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर वन जो है वो बिल्कुल सही आंसर रहेगा इस क्वेश्चन के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। Find the smallest number of five digits exactly divide by divisible by 16, 24, 36 and 54। अब यहाँ पे स्मॉलेस्ट नंबर की बात हो रही है और कौन सा फाइव डिजिट, तो फाइव डिजिट स्मॉलेस्ट नंबर क्या होता है, दस हजार। अब हम इसको इनका एलसीएम लेंगे, एलसीएम ऑफ सोलह, चौबीस, छत्तीस और फिफ्टी फोर, इनकी चौवन। तो इसका एलसीएम कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा चार सौ बत्तीस। एलसीएम का हमारे पास ट्रेडिशनल मेथड है एलसीएम निकालने का, चार सौ बत्तीस इसका एलसीएम आ गया। अब देखते हैं कि एक हज़ार को चार सौ बत्तीस से डिवाइड करके चार सौ बत्तीस को हमने क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया, और हमारे पास कितना रिमाइंडर बचेगा इस केस में, तो रिमाइंडर बचेगा सिक्सटी फोर। रिमाइंडर कितना बचेगा, सिक्सटी फोर बचेगा। यानी कि अगर हम दस हज़ार में क्या करेंगे, सिक्सटी फोर को प्लस कर देंगे तो हमारे पास वो नंबर मिल जाएगा जो कि क्या करेगा, सॉरी यहाँ पे ये चार सौ बत्तीस हो गया, हमारे पास सिक्सटी फोर रिमाइंडर बच गया। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, प्लस चार सौ बत्तीस माइनस सिक्सटी फोर, और जो भी यहाँ पे ये टर्म आएगी उसको हम दस हज़ार में प्लस करेंगे तो हमारे पास वो नंबर आ जाएगा जिस जो कि सोलह से भी डिवाइड हो रहा है, चौबीस से भी, छत्तीस से भी और चौवन से भी। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे चार सौ बत्तीस में से चौंसठ को हमने माइनस कर दिया तो ये बन गया हमारे पास, यस, यह यहाँ पे आ गया आठ, छः और तीन, तीन सौ अड़सठ। तो दस हज़ार में हमने क्या करना है, तीन सौ अड़सठ का प्लस करना है, तो ये आ जाएगा दस हज़ार तीन सौ अड़सठ, जो कि हमारा आंसर रहेगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिल्कुल सही आंसर रहेगा इस क्वेश्चन के लिए। ऑल राइट, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए, find the smallest whole number, smallest whole number which is exactly divisible by एक सही एक बटे तीन, दो सही एक बटे चार, तीन सही एक बटे दो और चार सही एक बटे पाँच। ठीक है, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, इनको पहले हम सिंपल सिंपलेस्ट फॉर्म में ले लेते हैं। तीन एकम तीन एक चार, चार बटे तीन आ जाएगा। दूसरी टर्म क्या हो जी, चार दूनी आठ एक नौ, नौ बटे चार आ जाएगा। तीसरी टर्म क्या हो जाएगी, तीन दूनी छः, सात बटे दो हो जाएगा। और अगली टर्म जो है हमारे पास क्या बनेगी, पाँचों के बीस, इक्कीस बटे पाँच हो जाएगा। ठीक है, ये हो गया। अब हमें फाइंड करना है स्मॉलेस्ट होल नंबर जो कि इन सभी से डिवाइड हो जाए। तो इसके लिए सिंपल सी बात है कि इन सभी टर्म का एलसीएम निकालना है। क्या निकालना है, एलसीएम। और जब भी हम एलसीएम ऑफ किसी फ्रैक्शन का LCM of fraction A and B, ठीक है, C and D, D and F, इस तरह से होगा, तो क्या करेंगे हम, LCM of A C D upon H C F of B D F.
तो इस केस में एलसीएम किसका किसका निकालेंगे, LCM of four nine seven twenty one and HCF of three four two five. ठीक है, तो ये ये ऊपर वाली टर्म जो है इनका हमने क्या निकाल दिया, एलसीएम निकाल दिया, और ये जो नीचे वाली टर्म्स हैं इनका हमने निकालना है एचसीएफ, और हमारा क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो जाएगा। और इसको सॉल्व करके कितना आ जाएगा हमारे पास, ये LCM of, LCM of these terms दो सौ बावन, और एचसीएफ की अगर हम बात करते हैं तो एचसीएफ आएगा ओनली वन, और हमारे पास दो सौ बावन जो है वो टर्म आ जाएगी, smallest whole number which is exactly divide by these terms, यानी कि ऑप्शन नंबर वन। ऑलराइट, अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, the difference of two numbers is one by nine, ठीक है, and their sum, their sum is forty five, ठीक है, इतनी बात। फाइंड द एलसीएम, ठीक है, अब देखो ये किस तरह से सॉल्व होगा हमारे पास क्वेश्चन, ध्यान से पढ़ेंगे। The difference of two number is one by nine of their sum, यानी कि उनके सम का एक बटा नौ है डिफरेंस। तो मान लेते हैं एक नंबर हमारे पास एक्स हो गया, दूसरा वाई हो गया। अब यहाँ पे डिफरेंस की बात कर रहा है, डिफरेंस हो गया हमारे पास x minus y is equal to one by ninth, one by ninth of their sum. Sum कितना है फोर्टी फाइव, तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा पाँच, यानी कि x minus पाँच की वैल्यू आ गई, x minus Y की वैल्यू आ गई पाँच, और सम तो यहाँ पे दिया है x plus y is equal to forty five. ठीक है, अगर हम इन दोनों इक्वेशंस को कंपेयर करेंगे इस तरह से, ठीक है, इनको हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे या प्लस करेंगे, जो भी करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास टू एक्स, ये कैंसिल हो जाएगा और ये आ जाएगा फिफ्टी, और एक्स की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी फाइव। तो एक्स हमारे पास कितना आ गया, ट्वेंटी फाइव आ गया। ठीक है, अब हमने बाई निकालना है तो देखो यहाँ पे रख दो एक्स को, तो पच्चीस जमा बाई is equal to पैंतालीस, और बाई की वैल्यू कितनी आ गई, पैंतालीस माइनस पच्चीस is equal to बीस, है ना, बिल्कुल ठीक बात है, बीस आ गया। अब बोला है फाइंड द एलसीएम, अब इन दोनों टर्म का एलसीएम, यानी कि x is equal to पच्चीस और y is equal to बीस, इसका हमने क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है। तो एलसीएम जब हम इनका निकालेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, हंड्रेड, हंड्रेड एलसीएम आ जाएगा, और यही हमारे पास आंसर रहेगा। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। Find the sum of two number is, sorry, the sum of two numbers is 528। बोला कि दो संख्याओं का सम जो है वो कितना है, 528 है। एंड there HCF, और इनका एचसीएफ कितना है, 33 है। The number of pairs of such number satisfy the above condition is. बोला कि हमने एक्स और वाई जो है वो निकालने हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, मान लेते हैं अब एच सी एफ दिया गया है तो एच सी एफ जो है वो एक्स में भी होगा और वाई में भी होगा। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक नंबर मान लेते हैं हम तैंतीस एक्स और दूसरा मान लेते हैं तैंतीस वाई, क्योंकि एच सी एफ है तो एक्स में भी एच सी एफ कॉमन होगा, यानी कि तैंतीस और वाई में भी कॉमन होगा तैंतीस। तो हमने मान लिया कि हमारे पास क्या संख्याएं हैं, एक तैंतीस एक्स हो गया, दूसरा तैंतीस वाई हो गया, और इन दोनों का सम कितना दिया है, पाँच सौ अट्ठाईस दिया है, ठीक है, इतनी बात ओके। अब हम यहाँ से x और y की वैल्यू निकाल सकते हैं, तो ये आ जाएगा हमारे पास तैंतीस तैंतीस और इसको हम भाग करेंगे पाँच सौ अट्ठाईस, तो ये आ जाएगा सोलह। X plus Y कितना आ गया, सोलह आ गया, ठीक है। अब हमने संख्या ढूंढनी है x और y, तो इसको कितने पेयर्स बन सकते हैं x और y के, और वो होने चाहिए कैसे, को प्राइम होने चाहिए। तो सोलह को हम विभाजित कर सकते हैं कैसे, एक तो हम एक और पंद्रह में विभाजित कर सकते हैं, ठीक है, तो x plus Y कितना हो जाएगा सोलह। और दूसरे केस में हम क्या कर सकते हैं, एक तो तीन और तेरह का पेयर बन गया, ठीक है, एक और पेयर बनाएंगे तो वो बन जाएगा पाँच और ग्यारह का, और उसके बाद एक और पेयर बनाएंगे तो बन जाएगा सात और नौ का। और ये स-, ये जो सारे के सारे पेयर हैं ये क्या हैं, को प्राइम है, ठीक है, को प्राइम है। तो हमारे पास कितने पेयर बन गए, चार पेयर बन गए। तो यही हमसे पूछा है कि कितने नंबर ऑफ पेयर्स बनेंगे, तो चार बनेंगे। ऑप्शन नंबर डी जो है वो बिल्कुल सही रहेगा इस क्वेश्चन के लिए, ठीक। आगे मूव करते हैं next question, the HCF of, ये हमें फ्रैक्शन दी गई है, इनका हमने एचसीएफ निकालना है। तो एचसीएफ निकालने के लिए एचसीएफ अगर हमें फ्रैक्शन का निकालना है तो क्या फार्मूला होता है, एचसीएफ ऑफ न्यूमिनेटर और एलसीएम ऑफ डिनोमिनेटर, ठीक है। तो देखो एचसीएफ निकालेंगे, एचसीएफ किस किस का, एचसीएफ ऑफ नौ, बारह, अठारह और इक्कीस का, और एलसीएम निकालेंगे किसका, दस, पच्चीस, पैंतीस और चालीस का। तो इस तरह से इनको सॉल्व करके एचसीएफ आ जाएगा तीन और एलसीएम आ जाएगा, एलसीएम इसका आ जाएगा चौदह सौ।
ठीक है, तो ये हमारे पास आंसर बनेगा, ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं, एलसीएम ऑफ this fraction. तो एलसीएम के लिए हम क्या करते हैं, एलसीएम ऑफ डिनोमिनेटर्स यानी कि two three four nine, LCM of numerators और एचसीएफ ऑफ डिनोमिनेटर्स यानी कि तीन पाँच सात और तेरह। तो ये जो ऊपर वाले हैं जिनको हम न्यूमिनेटर बोलते हैं उनका हमने एलसीएम निकालना है, और ये जो नीचे वाले हैं जिनको हम डिनोमिनेटर बोलते हैं उनका एचसीएफ निकालना है। सिंपल सी बात है एलसीएम के लिए। तो अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो एलसीएम आ जाएगा हमारे पास थर्टी सिक्स और एचसीएफ आ जाए, एचसीएफ आ जाएगा ये तीन पाँच सात तेरह, एक आ जाएगा, क्योंकि ये सारे के सारे क्या हैं, प्राइम नंबर हैं। तो इस तरह से हमारे पास क्या आंसर आएगा यहाँ पे छत्तीस, यानी कि ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। The LCM of this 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 will not be a multiple of, मतलब कि अगर हमने इसका एलसीएम निकाला, ठीक है, तो वो किसका मल्टीपल नहीं होगा। तो एलसीएम निकालो भाई पाँच आठ बारह और बीस का, तो ये आ जाएगा एक सौ बीस। तो एक सौ बीस किसका मल्टीपल नहीं है, तो देखो तीन से एक सौ बीस डिवाइड हो जाता है, हाँ जी हो जाता है, चालीस आंसर आएगा। अगर एक सौ बीस को तीन से, एक सौ बीस को नौ से भाग करेंगे, क्या ये भाग होगा? जी नहीं, ये भाग नहीं होगा। एक सौ बीस को आठ से भाग करेंगे, आठ एकम आठ और आठ पंजे चालीस, हाँ जी ये हो जाएगा। और एक सौ बीस को पाँच से भाग करेंगे, हाँ जी ये भी हो जाएगा। ठीक है, तो हमारे पास ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। Find the LCM of 2.5, 1.2, 20 and 7.5। इसका हमें क्या निकालना है, एलसीएम निकालना है। ठीक, तो देखो इसको किस तरह से सॉल्व करेंगे। अगर हम इन सभी से पॉइंट वन जो है वो कॉमन ले लेते हैं, ठीक है, पॉइंट वन हमने कॉमन ले लिया पच्चीस, टू पॉइंट फाइव से, तो अंदर कितना रह गया, पच्चीस रह गया। ठीक है, फिर वन पॉइंट टू से one point, point one common ले लिया तो यहाँ पे बारह रह गया। ठीक है, बारह रह गया। बीस से तो यहाँ पे दो रह गया, सॉरी अगर हम इसको कॉमन लेंगे तो यहाँ पे दो सौ आ जाएगा। ठीक है, और सेवेंटी सेवन पॉइंट फाइव से अगर पॉइंट वन कॉमन लेंगे तो सेवेंटी फाइव आ जाएगा। तो इनका एलसीएम हमने निकालना है। ठीक है, इन टर्म का एलसीएम निकालेंगे, इनका एलसीएम कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास छः सौ।
और मल्टीप्लाई किसके साथ है? पॉइंट वन के साथ है। तो जब हम 600 को पॉइंट वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 60। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। The LCM of two numbers is 48। LCM कितना है? 48 है। The two numbers are in ratio two ratio three, two ratio three में है। ठीक है बात इतनी, तो यानी कि एक हमारे पास कितना आ जाएगा? टू एक्स आ गया, और तीसरा दूसरा जो है हमारे पास थ्री एक्स आ गया। ठीक है, find the sum of number, sum हमने निकालना है। तो इन दोनों का एलसीएम कितना है? 48 है। ठीक है, तो एलसीएम की अगर हम बात करेंगे तो six S is equal to forty eight. अगर हम टू एक्स और थ्री एक्स का एलसीएम निकालें तो कितना आ जाएगा ये? एक्स से डिवाइड कर दिया हमने, फिर हम टू से डिवाइड करेंगे, ठीक है, फिर थ्री से डिवाइड कर रहे हैं तो कितना है? तीन दूनी छः गुना एक्स, सिक्स एक्स आ गया। और ये हमें कितना दिया है? फोर्टी एट दिया है। तो एक्स यहाँ से कितना आ जाएगा? आठ छः के अड़तालीस, आठ आ जाएगा। तो हम वैल्यू पुट कर देते हैं, दो गुना आठ सोलह हो गया और तीन गुना आठ हो गया चौबीस। यहाँ पे x की वैल्यू हमने पुट कर दी। ठीक है, तो चौबीस प्लस चौबीस प्लस चौबीस, सॉरी सोलह प्लस चौबीस कितने हो जाएंगे हमारे पास? ये बिल्कुल सही आंसर रहेगा। और ये कितना आ जाएगा? फोर्टी। ठीक है, फोर जीरो फोर्टी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है वो बिल्कुल सही आंसर है। ठीक, सही बात हो गई। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यस, ये क्वेश्चन बहुत ही थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बस डिफिकल्ट नहीं बोल सकते हैं इसको, बोलेंगे इजी क्वेश्चन है, लेकिन लैंग्वेज जो है वो थोड़ी सी डिफिकल्ट है। LCM of two number is A plus B, ठीक है जी, एलसीएम कितना आ गया हमारे पास? ए प्लस बी आ गया। फिर एचसीएफ दे दिया है जी, ठीक है जी, एचसीएफ भी लिख देते हैं, P into A minus B हमने कर दिया। मतलब कि वन नंबर is P, एक नंबर क्या है हमारे पास? पी है। Then other number is, एक नंबर हमारे पास पी हो गया और दूसरा हम मान लेते हैं कि दूसरा नंबर है हमारे पास एक्स मान लेते हैं, ठीक है, एक्स। तो हमारे पास फार्मूला क्या होता है? Product of two number is equal to H C L C M into H C F, है ना, यही हमने पढ़ा था। तो हमने x find out करना है, तो x हम यहाँ पे रखेंगे, एलसीएम की जगह एलसीएम पुट कर देंगे, a plus B आ गया, ठीक है। एचसीएफ की जगह एचसीएफ पुट कर देंगे तो वो क्या है? P into A minus B है, ठीक है। और ये वाला P यहाँ पे मल्टीप्लाई है, जब यहाँ पे लेके आएंगे तो ये डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, इतनी बात। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, P से P cancel हो गया, हमारे पास क्या बचा, A plus B और ए माइनस बी, और ये हमारे पास क्या फार्मूला होता है, A square minus B square, है ना। तो ये हमारे पास आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आंसर रहेगा। ऑल राइट, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Yes, what is the least number which when diminished by seven is divisible by each one of 21, 28, 36 और 45। अब यहाँ पे क्या बोल रहा है, डिमिनिश बाई सेवन का मतलब हो गया है कि उसमें से सात को हमने कम कर दिया गया है, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एलसीएम लेंगे इन सभी का, इन सभी का एलसीएम जब हम लेंगे तो हमारे पास एलसीएम आएगा 1260, ठीक है। और इसको हमने डिमिनिश किया है सेवन से, तो इसमें हम क्या करेंगे, सात को जमा कर देंगे, तो ये कितना आ गया, बारह सौ सतासठ, ठीक है। और यही हमारे पास आंसर है इस क्वेश्चन का, बिल्कुल सिंपल सा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो दोस्तों ये थे हमारे क्वेश्चंस, उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है LCM and HCF. Next video में हम और क्वेश्चंस करेंगे एलसीएम और एचसीएफ के, ताकि किसी भी तरह का अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिले तो आप अच्छे से उसको सॉल्व कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से पढ़ाई कीजिए। जय हिंद, जय भारत।